हेलो एवरीवन, कैसे हैं बच्चों? होपिंग दैट आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे। तो भाई आज आपके लिए क्या लेकर आया हूं मैं, देखो प्लस फोर मार्क्स सीरीज में हम आगे बढ़ रहे हैं आज, और आज आपके लिए जो की कॉन्सेप्ट मैं लेके आया हूँ वो मैं लेके आया हूँ एंटी एम के एडिशन, यानी peroxide effect. और आपके दिमाग में आएगा सर ये तो बहुत ही आसान कॉन्सेप्ट है, ये तो सभी जानते हैं। नहीं, इससे रिलेटेड JEE Main में एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सवाल आया था। बेसिकली मैं उसके बारे में बात करने वाला हूँ और उस कॉन्सेप्ट के बारे में हम बात करने वाले हैं। इस सवाल में हमारे पास इधर सबसे पहले ये स-, एक बार आप काम करो, video को पॉज करो और इस सवाल को एक बार निहारो, ऑब्जर्व करो कि इस सवाल में पूछना क्या चाह रहा है ये, ठीक है। फिर हम आगे बढ़ेंगे। चलो मैं एज्यूम कर रहा हूँ कि आप सभी ने इसको ठीक से एक बार देखा जरूर होगा। तो ये थोड़ा अजीब सा सवाल है। यहाँ पहले साइनाइड दिया है, peroxide दिया है, फिर एल्कीन के साथ ए का रिएक्शन कराया है। थोड़ा गड़बड़ है मामला, कैसे करेंगे? तो इस सवाल की बात हम अलग से करेंगे, पहले ये जो की कॉन्सेप्ट है ये समझते हैं। तो देखो एक कॉन्सेप्ट होता है, सबसे पहले जो अपने को पता होना चाहिए वो होता है रेडिकल इनिशिएटर का। आप सभी को पता होना चाहिए कि देर आर मेनी initiators जो फ्री रेडिकल जनरेट करने में हेल्प करते हैं। इनका मेन काम यही होता है कि यार फ्री रेडिकल रिएक्शन में आसानी से फॉर्म हो जाए। अब इस इनिशिएटर के अंदर peroxide का यूज प्राइमरीली मेनली peroxide का किया जाता है। peroxide के अलावा भी initiators होते हैं। तो यहाँ पे जब भी हमारे सामने इनिशिएटर आए, यानी normally it will be given as peroxide, तो अगर हमारे सामने peroxide आए तो आप समझ जाइएगा कि यहाँ पे रेडिकल फॉर्म होने वाला है। अब बात आती है, एक कॉमन बात होती है कि रेडिकल जो बनता है वो कहाँ बनता है। जैसे मान लीजिए हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ है और हमें फ्री रेडिकल बनाना है, तो मैं कहाँ बनाऊंगा? जैसे इसमें मुझे फ्री रेडिकल बनाना है, मान लीजिए हमारे पास B R two H nu है और हमें पता है यार कि रेडिकल तो है, अगर हमारे पास फोटोन आ गया तो रेडिकल तो बनेगा, या peroxide दिया तो पहचान होती है रेडिकल रिएक्शंस की पहचान। आप सभी को ट्रिक पता होगा, इन जनरल रेडिकल को इस तरीके से पहचान सकते हैं with the help of this particular trick. और ये जो ट्रिक है इसमें हेल्पर है, हेल्पर का मतलब एच यहाँ पे क्या है, हीट है, E for electricity, L for light, P for peroxide, R for radical. अगर कोई रेडिकल ऑलरेडी है तो भी वो रेडिकल को इनिशिएट करने में हेल्प करता है। Heat, electricity, light, peroxide and radical. Peroxide एक तरह का इनिशिएटर है और बाकी भी इलेक्ट्रिसिटी ये सब भी इनिशिएट ही करते हैं, रेडिकल बनाते हैं। तो ये पहचान होता है। तो हमें सी डबल बॉन्ड दिया है, अब क्या करें, रेडिकल कहाँ बनाए? अब ये तो होता है electron-withdrawing group. अब हमें ने, हमने रेडिकल जनरेशन में जो कन्वेंशनली पढ़ा होता है वो ये पढ़ा होता है कि यार radical is very similar to carbocation, हमने पढ़ा होता है। As the radical is very similar to carbocation, तो हम ये सोचते हैं, हमें ऐसा लगता है कि यार जैसे carbocation, electron-withdrawing group carbocation को क्या करता है, स्टेबलाइज करता है, डिस्टेबलाइज? सोच के बताओ क्या लगता है आपको? हाँ, electron-withdrawing group जो होता है वो फ्री रेडिकल को, मतलब कार्बोकैटायन को डिस्टेबलाइज करता है। उस बेसिस पे हमें लगता है कि रेडिकल में भी शायद यही होगा।
लेकिन इसमें बड़ी खास बात दी हुई है वॉरेन क्लेडन में, और ये बात ज़्यादातर बहुत सारे टीचर्स को भी नहीं पता होती ऑनेस्टली स्पीकिंग। पर चलो टीचर्स को छोड़ो, आपको पता होना चाहिए, है ना मेरे स्टूडेंट, आपको पता होना चाहिए। वो ये है कि फ्री रेडिकल जो है it will be stabilised by both the type of groups. ये इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग और विड्रॉइंग दोनों की ही प्रेजेंस के अंदर स्टेबलाइज हो जाता है, है ना, बहुत ही इंटरेस्टिंग, राइट। तो यहाँ पे अगर हम बात करें कि दोनों ही कंडीशंस में अगर ये बढ़िया स्टेबलाइज हो रहा है, यानी हमें इसको दूर नहीं भगाना इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग से, उसके पास रखो, स्टेबलाइज ही होगा, नुकसान ही नहीं होगा उसके साथ। तो इससे प्रूव क्या हो रहा है कि फ्री रेडिकल जो फॉर्म करेंगे हम कहाँ करेंगे, यहाँ करेंगे, क्योंकि यहाँ पे दोनों काम हो रहे हैं। ये जो पर्टिकुलर आपको दिखाई दे रहा है ग्रुप, ये यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग है और ये हमारे पास सी डबल बॉन्ड ओ क्या है, इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग है, तो मैं तो यही बनाऊंगा सी डबल बॉन्ड ओ के साथ, ताकि वो स्टेबलाइज हो सके। बात समझ में आई सभी को? So that is how you have to think of such type of concept कि जब आपको रेडिकल बनाने तो मैं कहाँ बनाऊं, राइट। तो यहाँ पे ध्यान रखिए कि इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप के बगल में बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और उसका डिग्री हाई होना चाहिए। जैसे कि मान लीजिए हम यहाँ बनाना चाहते हैं, अब यहाँ मैं देखते ही समझ में आ जाएगा कि मुझे कहाँ बनाना है। देखते ही समझ में आ रहा है कि कहाँ पे रेडिकल बनेगा। रेडिकल जो है वो यहाँ पे सबसे अच्छा है, क्योंकि एक तो इसकी डिग्री हाई है, डिग्री हाई है तो हाइपर कॉन्जुगेशन अच्छा मिलेगा, इंडक्टिव भी अच्छा मिलेगा, प्लस ये जो सी डबल बॉन्ड सी है इससे भी इसको बेनिफिट होगा, रेजोनेंस होगा इसके साथ, राइट। तो यहाँ पे आपको बात समझ में आ रही है कि यहाँ पे कैसा भी ग्रुप लगा है। जैसे मान लीजिए हमारे पास लगा है इस तरीके से, यहाँ पे हमारे पास एन ओ टू लगा है। अब हम कहाँ पे फ्री रेडिकल बनाएंगे? हमें लगेगा यार अगर नॉर्मल हम तरीके से सोचते और हमें ये कॉन्सेप्ट नहीं पता होता तो हम पक्का एन ओ टू से तो दूर ही बनाते, यहाँ तो कभी नहीं बनाते। हम सोचते हैं यार इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप है, इसीलिए ये की कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया। अब भैया इस बेसिस पे यहाँ पे जब peroxide और हीट दिया हुआ है तो क्या तुम पहचान सकते हो कि हमारे पास फ्री रेडिकल कहाँ बनना चाहिए, किस पॉइंट पे बनना चाहिए? Can you think about that? I think now you can. और इसके बाद इसका रिएक्शन जब आप करते हो एल्कीन के साथ तो भी हमें peroxide का इफेक्ट का ध्यान रखना है। जिसके अंदर पाई बॉन्ड जब टूटेगा तो फ्री रेडिकल उस पोजीशन पे बनेगा जहां पे वो ज्यादा स्टेबल है। तो peroxide इफेक्ट में भी हमें एल्कीन पे इस चीज का ध्यान रखना है कि जहां पे हमारा जो पर्टिकुलर कंपाउंड रिएक्शन करेगा वो कहाँ रिएक्ट करेगा और रेडिकल कहाँ फॉर्म होगा, समझ रहे हो? अब इस सवाल को आप करिएगा और इस सवाल का सही जवाब आप सभी को कमेंट सेक्शन में देना है। एबीसीडी देखते हैं किसका जवाब किस बच्चे का सही आता है। मैं एक बार साइड में हो जाता हूं, एक बार इसको देख लो आप सभी के सभी। Just look at the question and the options and इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और कमेंट सेक्शन में बताना कि भाई इसका जवाब आपका क्या आया है ना। तो ओवरऑल फ्री रेडिकल रिएक्शंस में पहले तो ये आइडेंटिफाई करना बहुत जरूरी होता है कि फ्री रेडिकल रिएक्शंस जो हैं इनके अंदर हमारे पास रिएजेंट कौन सा दिया ताकि पहचान पाए कि फ्री रेडिकल है, जिसमें हेल्पर का हेल्प आप, आपको लेना है। फिर फ्री रेडिकल की पोजीशन हमें पता होना चाहिए कि फ्री रेडिकल जो है वो कहाँ फॉर्म होता है, किस पोजीशन पे सही रहेगा, जिसमें आपको आज काफी एक डीप कॉन्सेप्ट पता लगा। एक और क्वेश्चन इससे रिलेटेड है जो मैं साथ-साथ आपके साथ शेयर जरूर करना चाहूंगा। वो क्वेश्चन है कुछ ऐसा, जिसमें बेंजीन दिया हुआ है हमारे सामने, कुछ ऐसा दिया हुआ है और यहाँ पे कुछ ऐसा है और हमारे सामने दे दिया B R two H nu. आपसे पूछा गया, एक बार वीडियो को पॉज करना, इस सवाल को ट्राई करना। आपसे ये सवाल दिया गया और आपसे पूछा गया है कि कितने ब्रोमीन एटम्स फाइनल कंपाउंड में बनेंगे। सभी वीडियो को पॉज करें, ट्राई करें। सवाल में पूछा है how many bromine atoms would be there in the final compound, कितने ब्रोमीन एटम्स आएंगे। चलो मैं अज्यूम कर रहा हूं कि आप सभी ने इस सवाल को ठीक से ट्राई किया होगा। ठीक है, क्या आएगा इसका जवाब? नहीं, इसका जवाब आएगा वन। इसका जवाब कितना आएगा बच्चों? वन। ठीक है, वन क्यों आएगा? क्योंकि यहाँ पे दिया हुआ है फोटोन और इससे हमें पता लगा कि बनेगा क्या, फ्री रेडिकल। और फ्री रेडिकल कहाँ बनेगा? फ्री रेडिकल ऑब्वियसली यहाँ बनेगा, यहाँ बनेगा तो यहाँ एक ब्रोमीन आ जाएगा, यानी यहाँ पे सिंपली हो जाएगा एलाइलिक सब्स्टिट्यूशन, नथिंग एल्स। लेकिन अगर हमें इसमें डाउट रहेगा कि यार कहीं एडिशन तो नहीं हो जाएगा, अरे एडिशन करने के लिए यहाँ पे सॉल्वेंट क्या यूज करते हैं, बी आर टू के साथ C H C L three use करते या बी आर टू के साथ हम यूज करते सी सी एल फोर। तो ओवरऑल ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में एक बात जरूर ध्यान रखना कि we should be able to identify कि यहाँ हो क्या रहा है, इस रिएक्शन में रिएक्शन हो कौन सी रही है। बहुत बार ऑर्गेनिक का एक कॉमन डाउट होता है कि मैं करूं क्या इसमें, और कई बार एग्जाम डे पे फिर हम बड़े कंफ्यूज हो जाते हैं कि यार मैं ये करूं या ये करूं। जैसे एच सी एल के साथ रिएक्शन या एच बी आर के साथ रिएक्शन बहुत बार आती है, अल्कोहल, एल्कीन बहुत कुछ दिया जाता है और हमें कंफ्यूजन हो जाता है एग्जाम डे पे कि यार दोनों दे दिया, मैं किसके साथ रिएक्शन करूं। तो इसीलिए इट इज सजेस्टेड, और मैं भी इस तरह के कॉन्सेप्ट्स लूंगा, कई तरह के क्वेश्चन ऐसे JEE Main में आए भी हैं जब दोनों बातें दी हुई हैं, आपके लिए उसमें बेस्ट क्या रहेगा, या आपके लिए इन द सेंस जो रियल कॉन्सेप्ट है, कहाँ अटैक होना फिजिबल ज्यादा है, इसको पहले ही फेस कर लो। तो जो भी आपके डाउट्स है, एक मैंने चीज़ ऑब्जर्व करी थी खुद भी तैयारी करते हुए कि मैं कोशिश करता था कि जितने ही मेरे डाउट्स हैं ना मैं पहले क्लियर कर लेता था, क्योंकि जो जो मैंने डाउट्स छोड़ दिए ना, समझ रहे हो, वो मेरे सामने एग्जाम में आ जाते थे, मैंने देखा था बहुत ही कॉमनली। तो आपकी रैंक को इंप्रूव करने में ये बहुत बड़ा टिप है, जो पकड़ने वाला वो पकड़ जाएगा। कि जैसे आपने जितने भी चैप्टर्स निपटा लिए, पर उसमें कुछ कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट होंगे जो आपने छोड़ दिए होंगे कि हाँ ठीक है यार, इतना क्या पता क्या ही आएगा ये, लेकिन हो सकता है बहुत चांसेस है, क्योंकि हमारा वो डर था कि कहीं ये आ ना जाए, और वही आ गया। तो इसीलिए जिन जिन कंसेप्ट में आपकी वीकनेसेस है, चाहे वो चैप्टर ओवरऑल स्ट्रांग है पर कोई पर्टिकुलर छोटा सा पोर्शन है, कोई पर्टिकुलर टाइप के सवाल आपसे ठीक से नहीं होते, उसकी फिनिशिंग करना बहुत जरूरी है।
ये बात उन स्टूडेंट्स के लिए ज़्यादा वैलिड है जो ऑलरेडी एक अच्छा स्कोर कर रहे हैं। It's not for everybody, it's primarily for those students जिनका स्कोर जो है वो ऑलरेडी अच्छा आ रहा है and they want to do their best. तो उनको जो छोटी-छोटी वीकनेसेस है उनको भी दूर करना है पहले से ही। इन बातों का ख्याल रखिए एंड होपिंग दैट इसके बाद आप रेडिकल रिएक्शंस को बहुत अच्छे से आ, पहले से ही सॉर्ट कर पाएंगे, पहले से ही उनको समझ पाएंगे और सही कर पाएंगे, है ना। और peroxide effect में ध्यान रखिए, एल्कीन का के ऊपर जो रेडिकल बनेगा वो स्टेबल पोजीशन पे बनेगा, राइट। और उसके दूसरी पोजीशन पे जो है क्या आएगा, हेलोजन आएगा, ब्रोमीन आएगा, एच बी आर peroxide वाले केस में, राइट। और बाकी जो केस ये अभी करंट क्वेश्चन है इसको आप सॉल्व करिए। चलो बच्चों, मिलते हैं नेक्स्ट video में। Bye bye, take care and keep doing well.